Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. Guys, today we are going to discuss a very important day. अभी रिसेंटली दिसंबर फिफ्थ को आपका एक बड़ा इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट किया जाता है and that is your World Soil Day. पाँच दिसंबर 2022 को अभी रिसेंटली इसको सेलिब्रेट किया गया था। तो इसके ऊपर एक पूरा डॉक्यूमेंट जो है वो रिलीज हुआ था पीआईबी के ऊपर। तो वो डॉक्यूमेंट बेसिकली हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, वो पॉइंट्स आपको हेल्प करेंगे ऑब्जेक्टिव के अंदर। तो देखो जो हेल्प मिलेगी वो मिलेगी ही, जो ibps afo का पेपर देने जा रहे हैं या अगले साल नाबार्ड का पेपर दोगे। साथ ही साथ nabard grade A के बच्चे जिनका इंटरव्यू है उनको यहाँ पर कुछ पॉइंटर्स मिल जाएंगे अगर कुछ क्वेश्चन इस टाइप का पेपर के अंदर एग्जामिनर पूछ लेता है। सेकेंडली, इसके अंदर आंसर राइटिंग के पॉइंट्स आपको मिल जाते हैं, जो आंसर्स आप डालते हो उसके अंदर कुछ फैक्ट्स और कुछ इंफॉर्मेशन आप यहाँ से जो है लर्न करोगे जो अच्छा रहेगा आपके लिए। So let us see World Soil Day से रिलेटेड क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं। सबसे पहले तो हाईलाइट किए गए मोदी जी ने पांच कुछ स्टेप्स बताए थे कि यार सॉइल को कैसे सेव कर सकते हैं, ठीक है। अगर कोई क्वेश्चन पूछ लेता है, फॉर एग्जांपल कई बार इंटरव्यू में पूछ लेते हैं वो कि जी सॉइल इरोजन एक बड़ी मेजर प्रॉब्लम चल रही है इंडिया के अंदर और इसको कैसे सॉल्व किया जा सकता है, तो आप कह सकते हो कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने, आप सीधा कोट कर सकते हो, सीधा प्राइम मिनिस्टर को कोट कर सकते हो इंटरव्यू के अंदर कि जी हमारे प्राइम मिनिस्टर ने पांच स्टेप्स बताए हैं सॉइल को सेव करने के लिए और उन पांच स्टेप्स को अगर आप ठीक से इंप्लीमेंट करोगे तो डेफिनेटली सॉइल इरोजन को आप कंट्रोल कर सकते हो। फिर आप वो पांच स्टेप्स जो है वो हाईलाइट कर सकते हो, ठीक है। सिमिलरली आप अगर अपना आंसर लिख रहे हो तो आंसर के अंदर भी आप इसी तरीके से काम कर सकते हो। तो वो पांच स्टेप्स जो मोदी जी ने बताए हैं टू सेव सॉइल वो क्या हैं, वो अगर आपको क्लियर है तो definitely you can work on it. तो वो पांच स्टेप्स कौन से हैं एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले तो मोदी जी ने कहा कि देखो जी सॉइल को केमिकल फ्री बनाना है, ठीक है। जो आप केमिकल पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स, इंसेक्टिसाइड्स वगैरह यूज कर रहे हो उसका यूज कम करना है, जो एक मेजर रीजन बनता है सॉइल के डिग्रेडेशन के लिए। तो सॉइल को केमिकल फ्री बनाना है। दूसरा कहते हैं कि जी देखो सॉइल की नेचुरल ग्रोथ के लिए जो सॉइल के अंदर नेचुरल ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको प्रोटेक्ट करना बहुत जरूरी है। तो मोदी जी ने कहा कि दूसरा क्या करना है आपने, ऑर्गेनिजम्स को सेव करो जो सॉइल के अंदर रहते हैं, ठीक है, एंड ये अल्टीमेटली सॉइल ऑर्गेनिक मैटर को इंप्रूव करने में हेल्प करेंगे। तीसरा कहा कि जी सॉइल का मॉइस्चर को मेंटेन करना है, ठीक है, और अवेलेबिलिटी जो है वाटर की सॉइल को उसको इंप्रूव करना है। चौथा इन्होंने बोला जो ग्राउंड वाटर की कमी देश के अंदर हो रही है, ठीक है, जो ग्राउंड वाटर डिग्रेडेशन हो रही है और जिसकी वजह से सॉइल इरोजन हो रहा है, सॉइल का डिग्रेडेशन हो रहा है, उसको हमें कम करना है, तो ग्राउंड वाटर को प्रोटेक्ट करना बहुत जरूरी है। और पांचवा इन्होंने क्या बोला कि आप कंटिन्यूअसली जो फॉरेस्ट रिडक्शन हो रहा है, क्योंकि फॉरेस्ट रिडक्शन से क्या होता है आपका सॉइल जो है वो एक्सपोज हो जाता है एंड वेरियस जो फोर्सेस हैं जैसे विंड, वाटर, वो डायरेक्टली सॉइल के ऊपर एक्ट करेंगी लीडिंग टू इरोजन। तो फिफ्थ उन्होंने क्या बोला कि फॉरेस्ट के रिडक्शन को कम करना है जो ऑटोमेटिकली सॉइल इंप्रूवमेंट के अंदर हेल्प करेगा। तो पांच स्टेप्स आ गए, केमिकल फ्री सॉइल को बनाना है, ऑर्गेनिजम्स जो है सॉइल के उनकी ग्रोथ को बूस्ट करना है, सॉइल मॉइस्चर को प्रिजर्व करना है, चौथा आ गया ग्राउंड वाटर को इंप्रूव करना है, और पांचवा आ गया फॉरेस्ट रिडक्शन को कम करना है। तो ये पांच स्टेप्स आप एज सच हाईलाइट कर सकते हो, ठीक है। ये बड़े इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं और जब आप अपने आंसर के अंदर इस तरीके से प्राइम मिनिस्टर की स्पीच को कोट करते हो या अपने इंटरव्यू के अंदर, तो डेफिनेटली वो एक काफी पॉजिटिव इंपैक्ट जो है वो क्रिएट करता है। अब बात करते हैं World Soil Day की। तो World Soil Day एनुअली हर साल 5 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है हेल्दी सॉइल और सॉइल रिसोर्सेज के सस्टेनेबल मैनेजमेंट को एनकरेज करने के लिए। और हर साल की तरह इस साल भी सॉइल World Soil Day की एक थीम थी और जो थीम थी that was soils where food begins. तो soils where food begins was the theme और इसी थीम के ऊपर इस साल का जो World Soil Day है इसको सेलिब्रेट किया गया था। अब इंडिया की सॉइल रिचनेस देखो काफी इंपॉर्टेंट है। जब हम World Soil Day की बात करते हैं तो इंडिया का जो सॉइल रिचनेस है उसके बारे में डिस्कस करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप इंडिया को देखते हो, इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट इंडिया के पास एरेबल लैंड रिसोर्स है। एरेबल लैंड रिसोर्स का क्या मतलब हो गया, जहां पर आप एग्रीकल्चर प्रैक्टिस कर सकते हो। तो सबसे ज्यादा एग्रीकल्चर प्रैक्टिस जहां पर आप कर सकते हो उसमें सेकंड लार्जेस्ट हम आते हैं। अभी इस तरह के पॉइंट्स डायरेक्टली आपसे ऑब्जेक्टिव आंसर राइटिंग के अंदर भी uh, पूछे जा सकते हैं और ये आपके सब्जेक्टिव आंसर्स के अंदर भी आपको काफी हेल्प करते हैं अगर सॉइल से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ जाता है। अब अगर आप रिचनेस देखो यहाँ पर तो 15 हमारे पास एग्रो क्लाइमेटिक रीजन्स हैं, ठीक है। दुनिया में अगर हम बात करें 15 टाइप के मेजर क्लाइमेट मिलते हैं, जो मेजरली हम क्लाइमेट्स को डिफरेंशिएट करते हैं, तो वो 15 के 15 आपको इंडिया के अंदर मिल जाएंगे। पूरे वर्ल्ड के अंदर 60 सॉइल टाइप्स हैं रफली, और उसमें से 60 में से 46 सॉइल टाइप्स आपको इंडिया के अंदर मिल जाएंगे। तो ये एक रिचनेस जो है शो करता है इंडिया के। और यहाँ पर मैंने आपको एक इमेज जो है वो शो किया है, एग्रो क्लाइमेटिक रीजन्स जो है इंडिया के अंदर 15, जो आपके प्लानिंग कमीशन ने बेसिकली इंडिया को इन 15 एग्रो क्लाइमेटिक रीजन्स के अंदर डाला है। ये आपको याद होने चाहिए, इसमें से क्वेश्चंस पहले भी पूछे गए हैं, आगे भी पूछे जा सकते हैं। अब जब हम सॉइल की बात कर रहे हैं और इंडियन सॉइल की बात कर रहे हैं तो there have been various efforts जो सरकार ने किए हैं टू इम्प्रूव सॉइल क्वालिटी। अब उन एफर्ट्स के अंदर देखो सॉइल हेल्थ कार्ड आ जाता है, नेचुरल फार्मिंग हो गया, रेन वाटर हार्वेस्टिंग हो गया, अटल भूजल योजना, एफॉरेस्टेशन। तो ये सारे मेजर्स हैं जो सरकार ने बेसिकली शुरू किए हैं कि कैसे सॉइल क्वालिटी को इम्प्रूव किया जाए। अच्छा, इनमें से देखो बहुत सारी चीजें तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं when we have discussed individual schemes, जैसे अटल भूजल योजना के ऊपर पूरी की पूरी मैंने एक वीडियो डाली हुई है स्कीम्स वाले में, वो देख लेना, ठीक है। सिमिलरली नेचुरल फार्मिंग को हमने एक मेंस के आंसर राइटिंग लेक्चर के अंदर डिस्कस किया था, ठीक है। सॉइल हेल्थ कार्ड को भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो ब्रीफली देख लेते हैं जो हमें हमारे पास इंफॉर्मेशन यहाँ पर निकल करके आई। तो ये बिल्कुल करंट डाटा है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
तो सबसे पहले तो देखो सॉइल हेल्थ कार्ड, इसके जो स्कीम के डिटेल्स हैं वो हमने स्कीम में डिस्कस कर लिए हैं, तो आप वहां से उसको समझेंगे। तो अभी तक 22 करोड़ सॉइल हेल्थ कार्ड्स जो हैं वो डिस्ट्रीब्यूट किए जा चुके हैं नवंबर 2022 तक, ठीक है। ये डाटा आप यूज कर सकते हो। इंटरव्यू के अंदर nabard grade A के बच्चे जिन्होंने मेंस क्लियर कर लिया, जिनको इंटरव्यू की कॉल आ चुकी है, उनको मैं एक बात बता दूं कि इस टाइप का डाटा आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इस टाइप का डाटा आपको पता होना चाहिए। एक देखो वहां पर वो बेसिकली ये नहीं है कि वो आपकी नॉलेज चेक कर रहा है, ठीक है। मैं ये नहीं कहता कि इंटरव्यू में वो आपसे नॉलेज के क्वेश्चंस पूछेगा जो मेंस और प्रीलिम्स में पूछ चुका, लेकिन कई बार when discussion is going on वो आपसे कोई प्रॉब्लम डिस्कस कर रहा होगा, वो बेसिकली यहाँ पर ये नहीं देखना चाह रहा होगा कि आपके फैक्ट्स कितने क्लियर हैं, वो ये देखना चाह रहा होगा कि यार इस बंदे को नॉलेज भी है, ये प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है, इसको प्रॉब्लम्स का पता भी है और क्या सोल्यूशन फॉलो किया जा रहा है वो पता भी है, या बस हवा में ही बातें कर रहा है, है ना। तो इस टाइप की इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। सॉइल हेल्थ कार्ड, अब आप कह, आप फॉर एग्जाम्पल सॉइल इरोजन पे वो आपको क्वेश्चन पूछ ले कि यार सॉइल इरोजन का प्रॉब्लम बढ़ रहा है, तो आप जब आ, सरकार में आओगे तो आप क्या रिकमेंड करोगे कि कैसे इसको सॉल्व किया जाए। आप कहोगे कि सॉइल हेल्थ कार्ड है, वो कहेगा सॉइल हेल्थ कार्ड तो बड़ा पुअरली काम कर रहा है, सिर्फ एक करोड़ फार्मर्स को सॉइल हेल्थ कार्ड मिला है, तो आप उसको निगेट कर दोगे, ठीक है। आप कर सकते हो, वो फंसाने की कोशिश कर सकता है आपको कि यार सिर्फ एक करोड़ फार्मर्स को सॉइल हेल्थ कार्ड मिला इतने सालों में, कैसे ये बेनिफिट करेगा। तो आप कहोगे नहीं सर, नवंबर 2022 तक का सरकार का डाटा हमारे पास अवेलेबल है, उसमें 22 करोड़ सॉइल हेल्थ कार्ड जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं फार्मर्स को, ये हमारे पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, ठीक है, या आप बोल सकते हो। तो अल्टीमेटली वो नॉलेज नहीं चेक कर रहा है आपकी, ठीक है, ये एक फैक्चुअल नॉलेज वो पेपर के अंदर चेक कर चुका है, वो ये देख रहा है कि आप कितने अटेंटिव हो, आपको पता भी है कि आपके सराउंडिंग में क्या है या क्या नहीं है, ठीक है। साथ ही साथ सॉइल हेल्थ कार्ड के साथ साथ हम टेस्टिंग लेबोरेटरीज को भी, सरकार सॉइल हेल्थ मैनेजमेंट स्कीम चल रही है सरकार की, जिसके अंदर सॉइल सैंपल टेस्टिंग कैपेसिटी को देश की इंप्रूव किया जा रहा है, तभी तो आप सॉइल हेल्थ कार्ड अच्छे से लेकर के आ पाओगे। तो अराउंड 11,818 सॉइल टेस्टिंग लैब्स अभी तक सैंक्शन हो चुकी हैं। डेमोन्स्ट्रेशंस, ट्रेनिंग, फार्मर मेलाज ऑर्गेनाइज किए जाते हैं ताकि फार्मर्स के साथ नॉलेज शेयरिंग की जा सके। नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट किया जाता है और नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट करने के लिए सरकार ने एक पंद्रह सौ चौरासी करोड़ रुपए की नेशनल मिशन और नेचुरल फार्मिंग को शुरू किया है बेसिकली, ठीक है। 2021 में 4.78 लाख हेक्टेयर एडिशनल एरिया को नेचुरल फार्मिंग के अंदर इंक्लूड किया गया था 17 स्टेट्स के अंदर। नमामि गंगे प्रोग्राम के अंदर भी सरकार जो है नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट कर रही है, जो गंगा के सराउंडिंग विलेजेस हैं वहां पर नेचुरल फार्मिंग को सरकार प्रमोट कर रही है। तो डेफिनेटली ये इन एरियाज के अंदर सॉइल को केमिकल फ्री बनाने में हेल्प करेगा।
रेन वाटर कंजर्वेशन के लिए कैच द रेन जैसे जो प्रोग्राम्स है वो चल रहे हैं सरकार के। मार्च 2022 में सरकार ने तेरह बड़ी नदियों को देश की उनको कंजर्व करने का प्रोग्राम जो है वो शुरू किया था। मिशन अमृत सरोवर चल रहा है अप्रैल 24 2022 से। इसके अंदर सरकार क्या कह रही है कि हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर हम 75 जो लोकल वाटर बॉडीज है उनको रिजुविनेट करेंगे। एंड डेफिनेटली जब वाटर रिजुविनेट होगा तो सॉइल की कैपेसिटी भी इंप्रूव होगी। अभी तक नवंबर 2022 तक पच्चीस हजार ऐसे अमृत सरोवर्स को कंप्लीट किया जा चुका है। ये रेन वाटर हार्वेस्टिंग में भी हेल्प करेगा, सॉइल कंजर्वेशन में भी हेल्प करेगा। अटल भूजल योजना ऑलरेडी वीडियो इसके ऊपर डिटेल में आ चुका है, तो वो वीडियो आप जरूर देखें। अगेन जब आप ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट ठीक से करोगे, ग्राउंड वाटर लेवल जो डिक्लाइन हो रहा है उसको आप प्रॉपरली मैनेज करोगे तो वो भी आपके सॉइल डिग्रेडेशन को कंट्रोल करने में हेल्प करेगा। फाइनली एफॉरेस्टेशन की बात करें तो सरकार ने हाईलाइट किया कि देखो पिछले 10 सालों के अंदर 3 मिलियन हेक्टेयर फॉरेस्ट ऐड किया है हमने इंडिया के अंदर। अब अगर आप टोटल एरिया देखो तो वन फोर्थ एरिया हमारा फॉरेस्ट के अंडर है, ठीक है। इंडिया अपनी जो नेशनल कमिटमेंट्स हैं लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी को, उसको भी अचीव कर रहा है, ठीक है। और हमारा एफर्ट चल रहा है कि हम अराउंड 26 मिलियन हेक्टेयर डिग्रेडेड लैंड को रिस्टोर करें 2030 तक। ये प्रधानमंत्री ने एक यूएन की मीटिंग हुई थी desertification, land degradation and drought पे 2021 में, वहां पर प्रधानमंत्री कमिटमेंट देकर के आए थे कि 26 million hectare of degraded land को हम रिकवर करेंगे 2030 तक। अब इस तरह के क्वेश्चंस वो ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है, आप ये मत सोचना कि ये तो 2021 की कमिटमेंट है, ये ये वैलिड रहेगी, ये बिल्कुल वैलिड है और ये बिल्कुल आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है डायरेक्टली कि as per the target set by India what और how much area of land, degraded land has to be restored by 2030, ठीक है। 26 मिलियन हेक्टेयर, नीचे 30 मिलियन हेक्टेयर, 40 मिलियन हेक्टेयर, इस तरीके से वो ऑप्शंस दे देगा, तो ये आपको याद होना चाहिए। And with this we come to the end of the lecture. तो देखो लेक्चर आपको लगेगा कि सर बहुत फास्ट चलता है, किसी किसी को शायद लगे ऐसा, पर मोटो तो यही है कि फटाफट से आपको लेक्चर्स ऐसे दिए जाएं कि 10-15, 10-15 मिनट का वीडियो हो, 20 मिनट का वीडियो हो, उससे ज़्यादा लंबा वीडियो ना हो, ताकि आप उसको कहीं पर भी ट्रेन में आप जा रहे हो, बस में आप ट्रैवल कर रहे हो, किसी शादी के फंक्शन में बैठे हो, ईयरफोन लगा लिए, कहीं पर गए हो, तो वहां पर आप इजीली इन वीडियोस को देख सको, ठीक है। दो-दो घंटे के लेक्चर्स अगर मैं बना करके यूट्यूब पर डाल दूंगा तो वो किसी यूज के नहीं रहते हैं, वो देखे ही नहीं जाते हैं, है ना। तो अब मिलेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में, एंड उससे पहले चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है अभी सुनते सुनते सब्सक्राइब कर दो और शेयर जरूर कर देना। चलिए टेक केयर।